Hello friends, welcome to my channel. और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं cinder के बारे में। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको जो है रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. और अब मैंने फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी अपना जो है अकाउंट बना लिया है, तो आप मुझे वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं। ये मेरा फेसबुक का है पेज का डिटेल्स हैं और ये इंस्टाग्राम की है, तो वहाँ पर भी आप अपने व्यूज़ आइडियाज़ शेयर कर सकते हैं। तो फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं ये है cinder और ये किसी भी वॉल्केनिक इरप्शन से निकला हुआ मटेरियल नहीं है फ्रेंड, बिल्कुल भी। और ये एक एक किस्म का इंडस्ट्रियल वेस्ट है। जब लोहा जो है गलाया जाता है, उसकी प्रोसेसिंग होती है फैक्ट्रीज़ में, तो जो ये राख निकलती है, ये एक तरीके की राख है, इंडस्ट्रियल वेस्ट है। जब लोहे की प्रोसेसिंग होती है इसे cinder बोलते हैं। और ये वॉल्केनिक इरप्शन से निकला हुआ मटेरियल बिल्कुल भी नहीं है। और ये बहुत ही ईज़िली मार्केट में अवेलेबल होता है, बहुत कम रेट्स में आपको मिल जाएगा। और आजकल gardening में जो सॉइललेस मीडिया के जिसमें प्लांट्स में ज़्यादा ज़रूरत होती है उसमें ये यूज़ किया जाता है। जैसे अडेनियम है, रोज़ प्लांट्स हैं और सक्यूलेंट्स हैं। बट इसको आप अकेले नहीं यूज़ कर सकते। इसे यूज़ करने के लिए आपको जो है कॉम्पोस्ट ज़रूर मिलानी पड़ेगी इसके अंदर। छोटे छोटे एक तो उसको बहुत आ, मतलब आ, आपको पीसेस में कर लेना है, क्योंकि बड़े बड़े साइज़ में आता है ये। तो मैंने इसे छोटे छोटे से पीसेस में करवा लिया है, मैंने अपने लेबर से बोल के। यहाँ पर मेरे घर में काम चल रहा है तो मैंने इनको बोला तो इन्होंने छोटे छोटे पीसेस में इसको कर दिया और इसमें इन्होंने कॉम्पोस्ट मिला दी है और ये रोज़ किंग मिला रहे हैं। और जो है सैंड और सॉइल मैंने मिक्स करके जो रखती हूँ प्लांट्स के लिए वो मैंने इसमें मिला लिया है, बट उसकी परसेंटेज काफ़ी कम रखी है और कॉम्पोस्ट अच्छे अमाउंट में। अब ये जो हमारा रोज़ प्लांट था फ्रेंड्स, ये बहुत ही टाइट सॉइल में लगा हुआ था, बहुत ज़्यादा वाली टाइट थी इसकी सॉइल, तो मैंने पूरी सॉइल रिमूव कर ली थी पानी में डिप करके, तो सॉइल पूरी रिमूव हो चुकी है प्लांट में से। अब क्योंकि फ्रेंड्स हमने इसकी सॉइल रिमूव करी है और रूट पूरी एक्सपोज हो चुकी है, तो इसमें मैं लगाऊंगी थोड़ा सा रूट हार्मोन पाउडर और फास्ट रूट जो मैं हमेशा यूज़ करती हूँ वो मैं लगाऊंगी, ताकि किसी तरीके से इसमें कोई फंगल इन्फेक्शन नहीं हो और रूट्स डेवलपमेंट में भी हेल्प करता है। तो मैंने फास्ट रूट पाउडर लगा लिया है रूट्स में और ड्रेनेज होल जो है पॉट का मैंने नेट से कवर किया है। अब मैं जो पॉटिंग मीडिया मैंने बनाया है cinder वाला, वो मैं पॉट में फिल कर लेती हूँ। और थोड़ा सा इसमें केयरफुल रहने की ज़रूरत होती है फ्रेंड्स, जब भी आप जो है cinder का यूज़ करें, क्योंकि जो cinder होता है इसकी जो भी छोटे-छोटे जो पीसेस भी आप कर लो तब भी उसमें एजेस रह जाती हैं, कहीं कहीं पर एजेस रह जाती हैं। तो जब हम उसे प्लांट में जैसे बाकी जो पॉटिंग मीडिया होता है उसे हम यूज़ करते हैं तो अगर स्पीड से भी भर लें गमले तो भी रूट्स डैमेज नहीं होती हैं। बट इसमें क्या करना है, इसको में आपको बहुत आराम से काम करना है और धीरे धीरे से सॉइल जो है फिल करनी है पॉट में, नहीं तो रूट्स डैमेज हो सकती हैं क्योंकि इसमें एजेस निकली होती हैं। तो बहुत केयरफुली मैं इसलिए पॉट फिल कर रही हूँ। थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगता है बट यही तरीका सही होता है, नहीं तो रूट्स जो हैं बहुत डेलिकेट होती हैं, छोटी-छोटी होती हैं और स्पेशली जो न्यू प्लांट्स होते हैं, जो हम नर्सरी से लाए होते हैं, बहुत डेलिकेट होते हैं, तो उनको बहुत ही आराम से जो है हैंडल करना चाहिए। तो मैं बहुत आराम से इसलिए भर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, ये जो मीडिया है ये आप बिल्कुल सक्यूलेंट्स, कैक्टस और ये सब के लिए तो यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही साथ इसका एक और बेनिफिट होता है कि अब हम लोग क्योंकि ज़्यादातर टेरेस पे GARDENING करते हैं तो ये बहुत लाइट वेट होता है, तो जो छत पे जो वज़न बढ़ने की जो प्रॉब्लम होती है बड़ी कॉमन होती है कि जब हम टेरेस GARDENING करते हैं तो छत पे वेट बढ़ रहा है, तो वो प्रॉब्लम से भी आप जो है बच सकते हो अगर आप cinder यूज़ करते हो। और इसका रेट बहुत कम होता है फ्रेंड्स। ये मैंने वन ट्वेंटी रुपीज़ की पूरी एक सीमेंट की जो बैग आता है उतना बड़ा पूरा बैग मुझे वन ट्वेंटी रुपीज़ का मिला है। और यहाँ पर अगर आप इलाहाबाद से जो भी लोग हैं जो वीडियो देख रहे हैं, प्रयागराज से हैं, और वो यहाँ पर खुलताबाद में ये जो है cinder बहुत ईज़िली अवेलेबल रहता है। इसे झामा भी बोलते हैं, कोई कोई लोग इसे झामा बोलते हैं, कोई झामा बोलता है। तो ये खुलताबाद में मिलता है फ्रेंड, जहाँ पर लोहे के सामान की दुकानें हैं वहाँ पर ये मिलता है और मैंने भी वहीं से परचेज़ किया है। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि ये मेरा पॉट फिल हो चुका है cinder वाले पॉटिंग मिक्स से, और अब हम इसमें कर देंगे वाटरिंग और उसके बाद इसे कुछ दिन और रखेंगे छाँव में। जब पॉट में ये प्लांट एडजस्ट हो जाएगा तो हम इसे फुल सनलाइट में ले आएंगे। तो फ्रेंड्स, आई होप ये छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना और शेयर ज़रूर करना।